यूपी की पांच लोकसभा सीट पर सपा भाजपा में होगी टक्कर। पहली लोकसभा सीट है प्रतापगढ़ की। Pratapgarh loksabha सीट पर इस बार सपा और भाजपा में कांटे की टक्कर देखने को मिलेगा। प्रतापगढ़ में सपा ने SP Singh Patel को अपना प्रत्याशी बनाया है। वहीं 2019 में इस सीट पर भाजपा से संगम लाल गुप्ता सांसद बने थे। Pratapgarh loksabha सीट का समीकरण इस बार ऐसा बना हुआ है कि इस सीट पर सपा और भाजपा में सीधी टक्कर होगी। कुर्मी बाहुल्य यह सीट मानी जाती है। दूसरी लोकसभा सीट है जौनपुर की। Jaunpur loksabha सीट पर 2024 में सपा और भाजपा में फिर से टक्कर होगी। इस सीट पर कौन बाजी मारेगा, इसको लेकर अभी तक सस्पेंस बना हुआ है। जौनपुर में सपा और भाजपा ने अब तक कोई प्रत्याशी घोषित नहीं किया है, लेकिन यहाँ का समीकरण ऐसा है कि टक्कर देखने को मिलेगा। 2019 में बसपा से श्याम सिंह यादव सांसद बने थे। 2024 में सपा और भाजपा में मुकाबला देखने को मिलेगा। तीसरी लोकसभा सीट है अंबेडकर नगर की। अंबेडकर नगर सीट पर सबसे तगड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है। अंबेडकर नगर से सपा ने लालजी वर्मा को अपना प्रत्याशी बनाया है, जबकि भाजपा से Ritesh Pandey प्रत्याशी बन सकते हैं। इसके चलते अंबेडकर नगर में दो दमदार नेताओं के बीच मुकाबला देखने को मिल सकता है। अंबेडकर नगर में सपा और भाजपा में सीधी टक्कर होगी। चौथी लोकसभा सीट है अयोध्या की। Ayodhya loksabha सीट पर इस बार फिर से टक्कर देखने को मिलेगा। इस सीट पर कभी सपा कभी भाजपा चुनाव जीतती आ रही है। सपा ने दिग्गज नेता Awdhesh Prasad को अपना प्रत्याशी बनाकर पूरी तरीके से दांव खेल दिया है। Awdhesh Prasad कई बार विधायक रह चुके हैं और मंत्री भी रह चुके हैं। वहीं भाजपा से वर्तमान सांसद Lallu Singh हैं। अयोध्या रामलला के चलते इस बार भाजपा सपा में सीधी टक्कर देखने को मिलेगी। वहीं पांचवी लोकसभा सीट है चंदौली की। Chandauli loksabha सीट पर 2024 और 2019 में भाजपा जीती। इससे पहले Samajwadi party का कब्जा हुआ करता था। Chandauli loksabha का समीकरण भी इसी तरह है, जिसके चलते सपा और भाजपा में सीधी टक्कर होगी। यूपी की ये ऐसी पांच लोकसभा सीट हैं जहां पर 2024 में सपा और भाजपा में टक्कर देखने को मिलेगा।